हलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू अबर चैनल डियरेक्स मेडी हेल्प दोस्तों आज हम नीरो वियान फोर टैबलेट के बारे में बताएंगे और जानेंगे इसके क्या यूजिज हैं, डोजिज, साइड इफेक्ट तता इसको किस कंपनी द्वारा मैनिफ्रेक्शन किया गया ह यह सभी बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखें और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें दोस्तो जो निरूबियान 4 टैबलेट होती है, वो विटामिन B का कॉंप्लेक्ट का समू है, जिसमें सभी प्रकार की विटामिन B पाई जाती है, जैसे कि विटामिन B1, B2, B3, B5, B6, एन विटामिन B12, जो कि हमारे स्वास्ते के लिए बहुती लाबदायक होती है और इसकी 30 टैबलेट की स्टिफ्स आती है, जिसको मर्क कंपनी द्वारा बनाए गया है, बहुती सस्ती और एफेक्टिव टैबलेट है दोस्तो अब हम बात करते हैं, निरोब्यान 4 टैबलेट की यूज़िज की कि इस टैबलेट को हम किस किस कंडिशन में यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तो नमबर 1 जहां पी आपकी बिटामिन B की डेफसिएंसी हो गई है, बिटामिन B की कमी के कारण होने वाले रोगों में ये काम करते हैं, उसको बिटामिन B की कमी को यह कूरा करती है तो वहां भी इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं उसके अलावा जैसे मुझके छाले या अलसर हो गए है पेट में तो वहां भी इस टैबलेट का यूज किया जा सकता है देन आप इस टैबलेट का जो प्रेगनेंट लेडिस होती हैं जो प्रेगनेंसी के दौरान बिटामेंस मिनरल की जरूरत होती है उसकी पूरती के लिए भी इस टैबलेट का यूज किया जाता है उसके अलावा जो निरोपेटी पेन होता है डियाबिटिक पेशेंट में उसको भी ये साथ में आप ले सकते हैं अन्य जो दवाई चल रही है उसके साथ आप इस टैबलेट को भी ले सकते हैं तो जहां भी नर लगना जैसे समस्यां रहती हैं, वहां भी आप इस टैबलेट के यूज कर सकते हैं, तो इस टैबलेट को आप अपने डॉक्टर की सलापरी लें, उसके अलावा अगर इसकी कॉमन डोज की बात करें, तो ये एक से दो टैबलेट सुबह साम ले सकते हैं, खाना खाने के बाद, दोस्तो अगर हम इस टैबलेट के साइड एफेक्ट की बाद करें, तो इस टैबलेट के साइड एफेक्ट जो हैं, वैसे तो कोई देखी नहीं गए हैं, अगर फिर भी अगर आप ओवर डोज लेते हैं, तो कुछ सामने साइड एफेक्ट हैं, जैसे के इरुन का कलर यलो हो अब हम बात करते हैं इसके precaution की कि इस tablet को कब कब नहीं यूज करना चाहिए तो दोस्तों जैसे कि आपको कोई काईडिक समस्या है या डायविटेक है समस्या है या लिवर की कोई समस्या है वहां आप इस tablet को लेने से बचें अगर ले रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से एक